ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं विभाष कुमार झा। और अब पेश हैं आज के मुख्य समाचार। एक मई से शुरू होने वाले 18 वर्ष से ऊपर के लोगों के कोविड टीकाकरण के लिए छत्तीसगढ़ में तैयारियां पूरी। मुख्यमंत्री ने निःशुल्क टीकाकरण कार्य के लिए सामाजिक संगठनों से आर्थिक मदद की अपील की। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने छत्तीसगढ़ में कोरोना संकट से निपटने के लिए सेना के भूतपूर्व डॉक्टरों और भूतपूर्व सैनिकों की सेवाएं लेने का सुझाव दिया है। पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की भतीजी और पूर्व सांसद करुणा शुक्ला का निधन, राज्यपाल, मुख्यमंत्री और विभिन्न राजनीतिक दलों के नेताओं ने जताया शोक। और कोरोना इलाज के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले रेमडेसिविर इंजेक्शन की कालाबाजारी को रोकने के लिए औषधि नियंत्रण विभाग ने जारी किए निर्देश। कोविड मरीजों की संख्या फिर से बढ़ रही है, इसलिए सभी श्रोताओं से अपील है कि कोई कोताही न बरतें। सभी सुरक्षा उपायों का पालन करें और 45 वर्ष से ऊपर के सभी लोग बेहिचक टीका लगवाएं, सुरक्षित रहें और इन आसान उपायों का पालन करें।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएं, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुंह साफ रखें।
और अब समाचार विस्तार से। छत्तीसगढ़ सरकार ने एक मई से शुरू होने वाले 18 वर्ष से ऊपर के लोगों के कोविड टीकाकरण के लिए आम लोगों से आर्थिक मदद करने की अपील की है। इसके लिए विशेष अभियान भी शुरू किया गया है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने आज प्रदेश में कोरोना संक्रमण की स्थिति और सरकार की कार्य योजना के बारे में पत्रकारों से चर्चा करते हुए बताया कि 18 से 44 वर्ष की उम्र तक के लोगों के लिए भी आगामी एक मई से कोविड टीकाकरण शुरू होने जा रहा है। इसके लिए छत्तीसगढ़ सरकार ने अपनी तैयारी पूरी कर ली है। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार की ओर से कोविशील्ड और कोवैक्सीन टीकों के 25-25 लाख डोज का संबंधित कंपनियों को ऑर्डर दे दिया गया है। मुख्यमंत्री ने बताया कि उन्होंने केंद्र सरकार से कोविड वैक्सीन का न्यूनतम मूल्य निर्धारित करने के साथ ही यह आग्रह भी किया है कि पूरे देश में इन टीकों का एक समान मूल्य होना चाहिए। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार ने प्रदेशवासियों को ये कोविड वैक्सीन निःशुल्क लगाने का निर्णय लिया है। छत्तीसगढ़ में 18 से 44 वर्ष की आयु वाले लगभग एक करोड़ पैंतीस लाख लोग हैं। इस आबादी को निःशुल्क कोविड वैक्सीन लगाने में राज्य सरकार पर करीब एक हजार करोड़ रूपए का आर्थिक बोझ आएगा। मुख्यमंत्री ने सामाजिक संगठनों और आम लोगों से अपील की है कि वे सरकार के इस कार्य में अपनी ओर से आर्थिक मदद कर सकते हैं। इसके लिए मदद का हाथ वैक्सीनेशन के साथ नाम से विशेष अभियान शुरू किया गया है।
मुख्यमंत्री ने एक सवाल के जवाब में बताया कि राज्य सरकार ने एक अनूठी पहल करते हुए ग्रामीण क्षेत्रों में कोविड इलाज के लिए जरूरी दवाओं की किट निःशुल्क वितरित करने की शुरूआत की है। ये मेडिसिन किट ग्राम पंचायतों को उपलब्ध कराई जा रही है ताकि ये निःशुल्क रूप से उन लोगों को दी जा सके जिनमें कोरोना के लक्षण दिखाई दे रहे हैं। ये किट मुख्य रूप से ऐसे लोगों को दी जा रही है जिन्होंने या तो कोविड टेस्ट नहीं कराया है या कोविड टेस्ट कराने के बाद जिनकी रिपोर्ट अभी तक नहीं आई है, लेकिन उनमें कोरोना संक्रमण के लक्षण दिखाई दे रहे हैं। मुख्यमंत्री ने बताया कि प्रदेश में कोविड मरीजों के इलाज के लिए जरूरी ऑक्सीजन युक्त बेड, आईसीयू बेड या वेंटिलेटर की कोई कमी नहीं है। श्री बघेल ने लोगों से अपील की है कि कोरोना लक्षण दिखने पर वे घबराएं नहीं और राज्य शासन द्वारा निर्धारित दवाओं का सेवन शुरू कर दें तथा अपना कोविड टेस्ट जरूर कराएं। साथ ही जो पात्र लोग हैं वे कोविड वैक्सीन भी अवश्य लगवाएं। देश में कोविड टीकाकरण के तीसरे चरण के तहत एक मई से अट्ठारह वर्ष से अधिक उम्र के सभी लोगों को टीका लगाया जाएगा। इस चरण के लिए पंजीकरण कोविन प्लेटफॉर्म और आरोग्य सेतु ऐप पर कल से शुरू हो जाएगा। छत्तीसगढ़ में इसके लिए तैयारियां लगभग पूरी कर ली गई हैं। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने मुख्यमंत्री भूपेश बघेल से फोन पर टीकाकरण के विषय में चर्चा की और तैयारियों से संबंधित जानकारी ली। मुख्यमंत्री ने श्री शाह को बताया कि राज्य सरकार ने टीकाकरण अभियान को सुचारू रूप से संचालित करने के लिए विस्तृत कार्ययोजना बनाई है। वहीं राज्य सरकार के स्वास्थ्य विभाग ने ऐसे साधु संतों और जैन मुनियों के कोरोना टीकाकरण के लिए अलग से प्रावधान करने की मांग की है, जिनके पास आधार कार्ड नहीं हो। इस बीच कोविड वैक्सीन लगवाने के लिए शहर के साथ साथ ग्रामीण इलाके के लोगों में भी उत्साह देखा जा रहा है। बिलासपुर जिले के बीजा और पटेता गांव में सभी पात्र लोगों ने टीका लगवाकर जागरूक होने का परिचय दिया है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने छत्तीसगढ़ में कोरोना संकट से निपटने के लिए सेना के भूतपूर्व डॉक्टरों और भूतपूर्व सैनिकों की सेवाएं लेने का सुझाव दिया है। रक्षा मंत्री ने छत्तीसगढ़ की राज्यपाल अनुसुईया उइके से कल फोन पर चर्चा कर प्रदेश में कोरोना संक्रमण की स्थिति की जानकारी ली। उन्होंने सुझाव दिया कि छत्तीसगढ़ में कोरोना संक्रमण की वर्तमान स्थिति को देखते हुए इस संकट से निपटने के लिए सेना के भूतपूर्व डॉक्टरों, नर्स, लैब टेक्नीशियन और भूतपूर्व सैनिकों की सेवाएं ली जा सकती हैं। रक्षा मंत्री ने कहा कि कोरोना संकट के दौरान स्काउट गाइड और राष्ट्रीय सेवा योजना एनएसएस के स्वयंसेवकों के साथ ही एनसीसी कैडेटों की भी सेवाएं ली जा सकती हैं। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने भी रक्षा मंत्री के सुझाव का स्वागत किया है। राज्यपाल सुश्री उइके ने मुख्यमंत्री से चर्चा करते हुए कहा कि सेना के भूतपूर्व डॉक्टरों और भूतपूर्व सैनिकों के साथ आभासी बैठक कर उनसे लिए जा सकने वाले सहयोग की कार्ययोजना भी तैयार की जानी चाहिए। प्रदेश में कल पंद्रह हजार से अधिक कोरोना संक्रमित नए मरीज मिले। इसके साथ ही प्रदेश में संक्रमित लोगों की कुल संख्या छह लाख सड़सठ हजार से अधिक हो गई है। वर्तमान में एक लाख इक्कीस हजार से कुछ अधिक मरीजों का इलाज विभिन्न अस्पतालों या होम आइसोलेशन में चल रहा है। प्रदेश में कल कोरोना संक्रमण की वजह से दो सौ पंद्रह लोगों की मृत्यु हुई है।
जनसंपर्क विभाग के सहायक संचालक डॉक्टर छेदीलाल तिवारी का कोरोना संक्रमण के कारण निधन हो गया। राज्यपाल अनुसुईया उइके और मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने डॉक्टर तिवारी के निधन पर गहरा दुख व्यक्त करते हुए शोक संतप्त परिजनों के प्रति संवेदना प्रकट की है। इस बीच राजनांदगांव जिले में समाजसेवी संस्थाओं द्वारा गरीबों और जरूरतमंद लोगों को सूखा अनाज और अन्य सामानों का वितरण किया जा रहा है। महापौर हेमा देशमुख और नगर निगम आयुक्त आशुतोष चतुर्वेदी ने इस संबंध में शहर की समाजसेवी संस्थाओं तथा चैम्बर ऑफ कॉमर्स के स्थानीय पदाधिकारियों की बैठक ली। महापौर ने इस अभियान में आवश्यक सहयोग का भी आश्वासन दिया। राजनांदगांव में ही कोरोना मरीजों के लिए दवा बैंक की शुरूआत भी की गई है। नगर के पुराने अस्पताल के परिसर में यह बैंक संचालित किया जा रहा है। इसमें ऐसे कोरोना मरीज जो स्वस्थ हो चुके हैं और जिनके पास कुछ दवाइयां बाकी रह गई हैं, वे इन दवाइयों को जमा करा सकते हैं। ये दवाइयां किसी अन्य जरूरतमंद कोरोना मरीज को मुफ्त में दी जाएंगी। उधर जगदलपुर के कलेक्टर रजत बंसल ने नगरनार स्थित एनएमडीसी के इस्पात संयंत्र में निर्माणाधीन ऑक्सीजन संयंत्र का अवलोकन किया। उन्होंने इस संयंत्र का निर्माण जल्द पूरा करने के निर्देश दिए ताकि यहां से उपलब्ध होने वाले ऑक्सीजन का उपयोग आवश्यकता के अनुसार शासकीय मेडिकल कॉलेज और अन्य स्वास्थ्य केन्द्रों में कोरोना मरीजों के लिए किया जा सके। इस बीच जगदलपुर में जिला प्रशासन द्वारा बाहर से आने वाले यात्रियों की कोरोना जांच कराई जा रही है। इसके लिए रेलवे स्टेशन और बस स्टैंड परिसर में विशेष रूप से व्यवस्था की गई है। कलेक्टर रजत बंसल ने कहा कि यदि कोई यात्री कोरोना पॉजीटिव पाया जाता है तो उसके लिए एम्बुलेंस की सुविधा उपलब्ध कराई जाए। उन्होंने रेलवे स्टेशन और बस स्टैंड परिसर को नियमित रूप से सैनिटाईज करने के भी निर्देश दिए। वहीं बीजापुर के कलेक्टर ने टीकाकरण अभियान के प्रचार प्रसार के लिए कल जनप्रतिनिधियों और गणमान्य लोगों की बैठक ली। उन्होंने कहा कि टीकाकरण के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए सभी का सहयोग अपेक्षित है। इधर कबीरधाम के कलेक्टर रमेश कुमार शर्मा ने स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों से कहा है कि जिले में कोरोना नियंत्रण के लिए की जा रही व्यवस्थाओं की जानकारी का विस्तृत ब्यौरा रखा जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि कोरोना जांच के बाद जिन व्यक्तियों की रिपोर्ट नहीं आई है या जिनमें कोरोना के लक्षण तो हैं, लेकिन उनकी रिपोर्ट निगेटिव है, ऐसे व्यक्तियों को तत्काल जिला अस्पताल में भर्ती कराया जाए। वहीं अन्य मरीजों को उनकी स्थिति के अनुसार डेडिकेटेड कोविड अस्पताल या कोविड केयर सेंटर में भर्ती कराया जाना चाहिए। वहीं महासमुंद जिले के बागबाहरा में होम आइसोलेशन में रहने वाले मरीजों और उनसे प्रभावित लोगों के लक्षण की जांच के लिए एक विशेष अभियान चलाया जा रहा है। ऐसे लोगों को एहतियात के तौर पर कोविड दवाइयां भी दी जा रही हैं। कलेक्टर ने कहा कि जिले के सीमावर्ती गांवों में चेक पोस्ट पर ऑक्सीमीटर और थर्मल गन की व्यवस्था की जाए। उधर जांजगीर चांपा जिले में कलेक्टर ने निजी अस्पतालों में कोविड मरीजों के इलाज के लिए राज्य सरकार द्वारा घोषित दर सहित अन्य निर्देशों के उल्लंघन पर कार्रवाई किए जाने की चेतावनी दी है। इस संबंध में कलेक्टर ने जिला चिकित्सा अधिकारी सहित जिले के सभी निजी अस्पतालों को पत्र जारी किया है। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी।
रायपुर से सुन रहे हैं।
छत्तीसगढ़ की खबरों से है आपका वास्ता और खबरों की विश्वसनीयता से है हमारा वास्ता। आकाशवाणी समाचार रायपुर के प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ ही हमारे समसामयिक कार्यक्रम आप रेडियो के अलावा अपने मोबाइल पर भी सुन सकते हैं। आकाशवाणी समाचार फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब पर भी उपलब्ध है। हमारा Facebook page Chhattisgarh news on AIR, Twitter handle CG AIR news और हमारा यूट्यूब चैनल है CHHATTISGARH AIR NEWS. तो अब रेडियो के साथ ही आपके मोबाइल के जरिए भी हम पहुंच रहे हैं आप तक। छत्तीसगढ़ की हर खबर के लिए सुनते रहिए आकाशवाणी समाचार।
और अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। छत्तीसगढ़ चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने प्रदेश में ई कॉमर्स कंपनियों के माध्यम से ऑनलाइन शॉपिंग की गतिविधियों पर रोक लगाने की मांग की है। साथ ही चैम्बर के प्रतिनिधियों ने स्थानीय स्तर पर संचालित व्यापारिक गतिविधियों को बढ़ावा दिए जाने की मांग भी की है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए हुई बैठक में रायपुर, दुर्ग और बिलासपुर जिलों के पदाधिकारियों ने इस संबंध में चर्चा की। राज्य के विभिन्न जिलों में लॉकडाउन के दौरान अब स्थानीय ऑनलाइन शॉप और ई कॉमर्स सेवाओं के लिए होम डिलीवरी की अनुमति रद्द कर दी गई है। नेता प्रतिपक्ष धरमलाल कौशिक ने मुख्यमंत्री भूपेश बघेल को पत्र लिखकर भाजपा विधायकों को विश्वास में लिए बिना विधायक निधि की संपूर्ण राशि मुख्यमंत्री राहत कोष में जमा किए जाने पर आपत्ति जताई है। अपने पत्र में श्री कौशिक ने कहा है कि भाजपा विधायकों द्वारा चालू वित्त वर्ष में विधायक निधि से स्वीकृत राशि को छोड़कर बचत राशि का उपयोग कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए उनके संबंधित विधानसभा क्षेत्र में ही किया जाए। पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की भतीजी और पूर्व विधायक तथा पूर्व सांसद करुणा शुक्ला का निधन हो गया है। पिछले दिनों कोरोना से संक्रमित होने के बाद उनका रायपुर के एक निजी अस्पताल में इलाज चल रहा था, जहां कल देर रात उन्होंने अंतिम सांस ली। आज सुबह उनका पार्थिव शरीर गृहनगर बलौदाबाजार लाया गया, जहां उनके पति माधव शुक्ला ने पार्थिव शरीर को मुखाग्नि दी। राज्यपाल अनुसुईया उइके और मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने करुणा शुक्ला के निधन पर गहरा शोक व्यक्त किया है। अपने ट्वीट संदेश में राज्यपाल ने कहा है कि पूर्व सांसद करुणा शुक्ला का निधन बहुत ही दुखद घटना है। वहीं मुख्यमंत्री ने अपने ट्वीट संदेश में कहा है कि कोरोना ने एक बड़ी नेत्री को हमसे छीन लिया। प्रदेश भाजपा के नेताओं ने भी करुणा शुक्ला के निधन पर शोक व्यक्त किया है। भाजपा की राष्ट्रीय महामंत्री और प्रदेश प्रभारी डी पुरंदेश्वरी, प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदेव साय, नेता प्रतिपक्ष धरमलाल कौशिक और पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह तथा प्रदेश संगठन महामंत्री पवन साय सहित अन्य पार्टी नेताओं ने अपने शोक शोक संदेश में कहा कि करुणा शुक्ला के रूप में हमने आज एक मुखर आवाज और स्त्री शक्ति की प्रखर प्रतीक को खो दिया है। प्रदेश के अन्य राजनीतिक दलों के पदाधिकारियों ने भी करुणा शुक्ला के निधन पर दुख व्यक्त किया है। गौरतलब है कि भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता के रूप में अपनी राजनीति की शुरुआत करने वाली करुणा शुक्ला विधायक और सांसद भी रहीं। वर्ष 2014 में वे भाजपा को छोड़कर कांग्रेस में शामिल हो गई थीं। भाजपा नेता के तौर पर उन्होंने वर्ष 2004 में जांजगीर से लोकसभा चुनाव जीता था।
मुंगेली जिले के जरेली गांव में जमीन विवाद के कारण एक ही परिवार के तीन लोगों की हत्या कर दी गई। वहीं कुछ अन्य लोग घायल भी हो गए, जिन्हें इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया है। मिली जानकारी के अनुसार आज सुबह जरेली के एक ग्रामीण का अन्य व्यक्ति के साथ जमीन को लेकर विवाद हो गया। विवाद बढ़ने पर अन्य व्यक्ति ने अपने पुत्र सहित आठ से दस लोगों के साथ मिलकर ग्रामीण और उसके परिजनों पर लाठी डंडे से हमला कर दिया। इस हमले में ग्रामीण के अलावा उसके पुत्र और पुत्री की मौके पर ही मौत हो गई। इस हमले में ग्रामीण के कुछ अन्य परिजन गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस अधीक्षक अरविंद कुजूर के साथ वरिष्ठ पुलिस अधिकारी मौके पर पहुंच गए। पूछताछ के आधार पर पुलिस ने आरोपी और उसके पुत्र सहित पांच लोगों को हिरासत में लेकर घटना की जांच शुरू कर दी है। राज्य सरकार ने प्रदेश के सभी थोक दवा विक्रेताओं से कहा है कि रेमडेसिविर इंजेक्शन का वितरण औषधि नियंत्रण विभाग की जानकारी में लाए बिना नहीं करें। औषधि विभाग के नियंत्रक द्वारा जारी निर्देश में कहा गया है कि रेमडेसिविर इंजेक्शन की बढ़ती मांग के कारण इसकी जमाखोरी और कालाबाजारी की लगातार शिकायतें मिल रही हैं। इसलिए वर्तमान परिस्थिति में रेमडेसिविर इंजेक्शन का युक्तिसंगत वितरण अति आवश्यक हो गया है। औषधि नियंत्रक ने कहा है कि इस निर्देश का पालन नहीं करने पर दवा विक्रेताओं का लाइसेंस निरस्त कर दिया जाएगा। दुर्ग के हेमचंद यादव विश्वविद्यालय द्वारा कल अट्ठाईस अप्रैल को कोरोना संक्रमण रोकथाम संबंधित ऑनलाइन जागरूकता कार्यक्रम कोरोना से डरो ना, वैक्सीन है ना का ऑनलाइन आयोजन किया जाएगा। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि राज्यपाल अनुसुईया उइके होंगी। हनुमान जयंती आज देशभर में पारंपरिक श्रद्धा के साथ मनाई जा रही है। कोरोना संक्रमण और प्रदेशभर में लागू लॉकडाउन के कारण आज हनुमान जयंती पर सार्वजनिक आयोजन नहीं हो रहे हैं, बल्कि भक्तगण अपने घरों पर रहकर ही हनुमान जी की आराधना और पूजा कर रहे हैं। राज्यपाल अनुसुईया उइके और मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने हनुमान जयंती के अवसर पर प्रदेशवासियों को बधाई दी है। राज्यपाल ने कहा कि पवनपुत्र का जीवन भक्ति और शक्ति का प्रतीक है, जो हर संकट का सामना करने और उस पर विजय पाने की प्रेरणा देता है। राज्यपाल ने कोरोना संक्रमण को देखते हुए लोगों से घर पर रहकर ही हनुमान जयंती मनाने की अपील की है। साथ ही उन्होंने कोरोना से बचाव के उपायों का पालन करने का आग्रह भी किया है। मुख्यमंत्री ने अपने शुभकामना संदेश में कहा है कि संकटमोचन हनुमान जी सभी विपत्तियों को हर कर कल्याण करने वाले हैं। उन्होंने प्रार्थना की है कि पूरा विश्व कोरोना संक्रमण रूपी संकट से जल्द मुक्त हो। कुछ खबरें संक्षेप में सुन लीजिए। कोंडागांव जिला कलेक्टर ने कोरोना टीकाकरण कार्य में लापरवाही बरतने वाले लिहा गांव और कोसमी गांव के पंचायत सचिवों को निलंबित करने के निर्देश दिए हैं। और गरियाबंद जिले के शोभा इलाके में जंगली हाथियों के हमले में एक युवक की मौत हो गई। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। एक मई से शुरू होने वाले अट्ठारह वर्ष से ऊपर के लोगों के कोविड टीकाकरण के लिए छत्तीसगढ़ में तैयारियां पूरी। मुख्यमंत्री ने निःशुल्क टीकाकरण कार्य के लिए सामाजिक संगठनों से आर्थिक मदद की अपील की। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने छत्तीसगढ़ में कोरोना संकट से निपटने के लिए सेना के भूतपूर्व डॉक्टरों और भूतपूर्व सैनिकों की सेवाएं लेने का सुझाव दिया है।
पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की भतीजी और पूर्व सांसद करुणा शुक्ला का निधन। राज्यपाल, मुख्यमंत्री और विभिन्न राजनीतिक दलों के नेताओं ने जताया शोक। और कोरोना इलाज के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले रेमडेसिविर इंजेक्शन की कालाबाजारी को रोकने के लिए औषधि नियंत्रण विभाग ने जारी किए दिशा निर्देश। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।